सुप्रभात बच्चों, कल मैं आपको पाठ पढ़ा रही थी, मैं हूँ सेमल। आज मैं उसके आगे पढ़ाऊंगी। कोयल, बुलबुल, मैना आदि मुझसे मिलने आती हैं। कुछ चिड़ियां मेरा रस भी पीती हैं। मेरे फूलों को हिरण शौक से खाते हैं। यानी जो कोयल, बुलबुल, मैना आदि जो पक्षी हैं वो भी उस सेमल के पेड़ के ऊपर आती हैं और कुछ चिड़िया जो हैं उस सेमल के पेड़ का रस भी पीती हैं और जो सेमल के पेड़ पर जो फूल लगे हुए होते हैं उनको हिरण बड़े शौक से खाते हैं। लाल रंग के जादू के बाद सफेद रंग के जादू की बारी आती है। यही लाल रंग के जादू के बाद यानी लाल रंग के फूल आते हैं, फिर सफेद रंग के फूल आते हैं, तो लाल रंग के जादू के बाद सफेद रंग के जादू की बारी आती है। चैत्र के महीने में जब मौसम गर्म होने लगता है तो फूलों की जगह फलियां ले लेती हैं। चैत का महीना चल रहा है, जब मौसम गर्म हो जाता है तो फूलों की जगह क्या ले लेती हैं? फलियां ले लेती है। फूलों के बाद फलियां आने लग जाती हैं। फलियां सूख जाने पर रुई में लिपटे बीज हवा के साथ उड़कर चारों ओर बिखर जाते हैं। ये फलियां सूख जाती है तो जो रुई में लिपटे हुए बीज है वो हवा के साथ उड़कर के चारों तरफ बिखर जाते हैं। सारा दिन मेरे आसपास रुई के नन्हे नन्हे फाहों की बारिश होती रहती है। वो सेमल का पेड़ कह रहा है कि पूरे दिन मेरे आसपास में नन्हे नन्हे जो फाहे हैं उनसे उनकी बारिश होती रहती है। मेरी नरम सफेद रुई से कपड़ा तो नहीं बन सकता, पर इसका तकिया बहुत मुलायम होता है। अब सेमल का पेड़ क्या कह रहा है कि मेरी जो नरम सफेद रुई है उससे कपड़ा तो नहीं बन सकता, पर इसका जो तकिया बनता है वो बहुत सॉफ्ट बनता है, मुलायम होता है। पशु मेरे बीज खाते हैं, बीजों से तेल भी निकाला जाता है। मेरी छाल से गोंद और जड़ों से दवाएं बनती हैं। मेरी लकड़ी से तुम लोगों के लिए खिलौने बनते हैं। यानी जो जानवर हैं वो सेमल के बीज को खाते हैं, सेमल के पेड़ का जो बीज होता है उसको खाते हैं और उन बीजों से जो तेल निकाला जाता है, बीजों से तेल भी निकाला जाता है। मेरी छाल से, यानी जो सेमल का पेड़ है उसकी छाल से गोंद और उसकी जड़ों से दवाइयां बनाई जाती हैं और सेमल की लकड़ी से लोगों के लिए खिलौने बनाए जाते हैं। तो देखो बच्चों, सेमल का पेड़ कितनी जगह उपयोग में आ रहा है। यानी पशु भी उसका बीज खाते हैं, बीजों से तेल भी निकाला जाता है, रुई भी बनती है, गोंद भी बनाई जाती है और दवाइयां भी बनती हैं, खिलौने भी बनते हैं। तो बच्चों, कैसी लगी तुमको मेरी कहानी? यानी पसंद आई? तो सेमल का पेड़ किस काम आता है? दवाइयों के काम आता है। तो पाठ समझ में आ गया होगा। और ये किसने लिखा है? मुकुल प्रियदर्शनी ने। धन्यवाद।